हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप सब, उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आज आप लोगों ने अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया होगा। तो दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट कर देना चाहता हूँ, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, बेल आइकन के ऑल पर जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारे आने वाले वीडियो आप तक पहले पहुँचे। तो चलिए देखते हैं कल के दिन Bank Nifty और nifty में कैसा कामकाज हो सकती है। तो पहले देखते हैं हम Bank Nifty, उसके बाद देखेंगे nifty. ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों Bank Nifty के अंदर अब हम कॉल कब बाई करेंगे। Bank Nifty के अंदर अब हम कॉल तब बाई करेंगे या तो मार्केट कल के दिन जो है कम से कम नहीं भी ज़्यादा तो 100 से लेके सवा सौ पॉइंट का गैप अप ओपन हो और उसके बाद कम से कम यहाँ पे जो है 30 मिनट जो है टाइम स्पेंड करे, उसके बाद ही हम कॉल बाई करेंगे। उससे पहले हम कॉल के बारे में नहीं सोचेंगे दोस्तों, क्योंकि इसके पीछे लॉजिक है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं ये जो लेवल है 41,836 का जो ये लेवल है, ये इस लेवल से आज देख सकते हैं आप लोग एक बार दो बार गिरावट यहीं से दिखाई है। तो अगर ये कल के दिन लेवल टूटती है, इसका दो कंडीशन हो सकता है, आप लोग देख सकते हैं। पहला कंडीशन जो मैंने आप लोगों को बताया, मार्केट कम से कम 100 से लेके सवा सौ पॉइंट का गैप अप ओपनिंग होनी चाहिए और उसके बाद यहाँ पे 30 मिनट जो है टाइम स्पेंड करनी चाहिए, उसके बाद हम यहाँ पे कॉल बाय करेंगे। या फिर मार्केट जो है फ्लैट ओपनिंग हो यहाँ पे कम से कम 70 से लेके 80 पॉइंट का, और उसके बाद 15 मिनट बाद जब यहाँ पे 9:30 बजे जब इसको ब्रेकआउट करेगी तो हमारी एंट्री कब होगी दोस्तों, नौ बज के पैंतालीस मिनट पे यहाँ पे एंट्री होगी। और टारगेट की जो बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे 150 से लेके 200 पॉइंट तक के लिए हम लोग टारगेट के लिए जा सकते हैं कॉल साइड की तरफ। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करेंगे पुट कब बाय करेंगे दोस्तों Bank Nifty के अंदर। तो आप लोग ये लेवल देख सकते हैं, ये जो लेवल है 41,690 का जो ये लेवल है, अगर कल के दिन मार्केट गैप डाउन होती है, कम से कम 100 पॉइंट का गैप डाउन होती है और उसके बाद यहाँ पे कम से कम 15 मिनट टाइम स्पेंड करेगी, उसके बाद ही हम यहाँ पे पुट साइड तरफ एंट्री लेंगे। और टारगेट जो हमारा रह सकती है कम से कम यहाँ पे 200 से लेकर 250 पॉइंट का टारगेट रह सकती है। इसमें भी कंडीशन दो होंगी, या तो मार्केट जो है फ्लैट ओपनिंग हो कम से कम 60 से लेके 80 पॉइंट का, और ये सबसे अच्छा मौका मिलेगा हम लोगों को पुट साइड की तरफ एंट्री लेने का, क्योंकि इसके पीछे लॉजिक है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मल्टीपल टाइम जो है सपोर्ट लिया गया है। तो अगर ये कल के दिन ब्रेकडाउन कर जाएगी और यहाँ पे कम से कम 15 मिनट यहाँ पे टाइम स्पेंड करेगी, यानी कि 9:30 बजे, और हमारी जो एंट्री होगी नौ बज के पैंतीस मिनट पे यहाँ एंट्री होगी। और टारगेट की बात करें तो हमारा यहाँ पे 200 से लेके 250 पॉइंट तक रह सकती है Bank Nifty पुट के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो अब चलिए चलते हैं हम nifty का हालचाल देखते हैं क्या सिनेरियो बन सकती है कल के दिन।
तो देखिए दोस्तों, nifty के अंदर अब हम कॉल कब बाई करेंगे? nifty के अंदर अब हम कॉल तब बाई करेंगे या तो कल के दिन मार्केट जो है फ्लैट ओपनिंग हो और उसके बाद यहाँ पे कम से कम 15 मिनट यहाँ पे टाइम स्पेंड करेगी और जब इसको ब्रेकआउट करेगी तब हमारी यहाँ पे एंट्री होगी। ठीक है दोस्तों, तब हमारी यहाँ पे एंट्री होगी। और टारगेट की जो बात करें दोस्तों, ज़्यादा लंबा टारगेट नहीं लेना और यहाँ पे कम क्वांटिटी के अंदर कामकाज करनी है। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, यहाँ पे कम क्वांटिटी के साथ कामकाज करनी है और टारगेट हमारा 60 से लेकर 70 पॉइंट का यहाँ पे टारगेट रह सकती है। इसमें भी कंडीशन दो होंगी, या तो कल के दिन मार्केट जो है कम से कम 50 पॉइंट जो है 50 से लेके 70 पॉइंट का गैप अप ओपनिंग हो और यहाँ पे तब जो है 30 मिनट टाइम स्पेंड करनी चाहिए और जो हमारी कॉल साइड की तरफ एंट्री होगी नौ बज के पैंतालीस मिनट। दोस्तों देखिए, ये हमारा लॉजिक होता है, जो मैं आप लोगों को जो टाइम बताता हूँ ना, ये लॉजिक होता है और एंट्री हमारा उसी टाइम में बननी चाहिए। आप लोग जो है ध्यानपूर्वक से वीडियो को देखिए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे 9:45 पे हमारी एंट्री होगी। अगर मार्केट गैप अप खुलती है तब यहाँ पे हमारी 9:45 पे एंट्री होगी। टारगेट हमारा 60 से लेके 70 पॉइंट रह सकती है। और या अगर मार्केट जब फ्लैट ओपनिंग होगी दोस्तों, तो इस ये जो आप लोग देख सकते हैं इस जोन के अंदर हमें कॉल या पुट नहीं लेना है। जब इसको ब्रेकआउट करेगी फ्लैट ओपनिंग होगी, और जब इसको फ्लैट जब ओपनिंग होगी तो दोस्तों कॉल साइड की पोजीशन ना बनाए तो बेटर होगा, क्योंकि कल हो सकता है सेलिंग प्रेशर आ सकती है nifty के अंदर, मुझे ऐसा लग रहा है। ठीक है दोस्तों, तो अगर कल के दिन गैप अप ओपनिंग होगी तब तो अच्छा सिनेरियो बन सकती है। ज़्यादा टारगेट हम नहीं यहाँ कह सकते हैं, 60 से लेकर 70 पॉइंट। अगर फ्लैट ओपनिंग होगी तो हमें वेट करना है कम से कम नौ बज के पैंतालीस मिनट तक। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों nifty के अंदर हम पुट कब बाय करेंगे, तो आप लोग लेवल देख सकते हैं 18,121 का जो ये लेवल है, अगर कल के दिन यहाँ पे गैप डाउन मार्केट खुलती है, कम से कम 50 से लेके 60 पॉइंट का गैप डाउन मार्केट खुलती है और यहाँ पे साढ़े नौ बजे तक टाइम स्पेंड करेगी और हमारी एंट्री होगी नौ बज के पैंतीस मिनट पे। ठीक है दोस्तों, और जो हमारा टारगेट रह सकती है यहाँ पे 80 से लेके 100 पॉइंट का टारगेट रह सकती है दोस्तों, और हम पुट साइड की तरफ 80 से लेके 100 पॉइंट का टारगेट के लिए जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगर हमारा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, लाइक करें, बेल आइकन के ऑल पे जरूर क्लिक कर ले। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो जय हिंद, वंदे मातरम।